Hello friends, welcome to LearningStan, learn to know and know to learn. Friends, आज की क्लास में हम बात करेंगे कि ground wire क्या होता है और उसका यूज़ हम क्यों करते हैं। ओके, तो ground wire जानने से पहले ये बात करना ज़रूरी होगा कि लाइटनिंग स्ट्रोक्स जनरेट कैसे होता है, कैसे प्रोड्यूस होता है लाइटनिंग स्ट्रोक्स, जिसको हम आमतौर पर बिजली बोलते हैं, तो उसका प्रोडक्शन कैसे होता है। यहाँ पर देखिए, सपोज दिस इज क्लाउड, यहाँ पर क्लाउड का फॉर्मेशन हुआ है, राइट, और यहाँ पर है अर्थ, दिस इज अर्थ। क्या करेगा, अगर जो क्लाउड और अर्थ के बीच में जो एयर है, एयर, अगर एयर में थोड़ा सा मॉइस्चर है या फिर ह्यूमिडिटी है, इस तरह का अगर जो कंडीशन बन रहा है, वेदर अगर ऐसा है, तो यहाँ पर क्या होगा, या फिर रेनी सीजन है, फिर क्या होता है कि जो एयर का ब्रेकडाउन कैपेसिटी होती है वो कम होती है, राइट। यानी कि जो ब्रेकडाउन का इसका जो रेंज होता है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड की रिक्वायरमेंट होती है एयर के ब्रेकडाउन का, वो, वो कम हो जाता है। नॉर्मली जब वेदर हमारा क्लियर हो तो नॉर्मली एयर को ब्रेकडाउन करने के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड की रिक्वायरमेंट होती है 30 किलो वोल्ट पर सेंटीमीटर। लेकिन अगर जो वेदर, वेदर हमारा खराब हो, वैसे केस में क्या होता है, नियर अबाउट 10 किलो वोल्ट पर सेंटीमीटर इतने ही इलेक्ट्रिक फील्ड की रिक्वायरमेंट होती है इस एयर को ब्रेक डाउन करने के लिए, राइट। और अगर जो क्लाउड है उसमें अगर electrical डिस्चार्ज होने वाला हो, इट मींस electrical डिस्चार्ज जब उसमें होने वाला हो, इट मींस इसमें नेगेटिव चार्ज हो रहा हो, नेगेटिव चार्ज, ओके, ये पूरा का पूरा जो क्लाउड है वो नेगेटिव चार्ज से भर गया है, ओके। ये क्या करेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन की वजह से अपने नियर में जो भी उसको कंडक्टिंग मीडियम नजर आएगा उसके ऊपर ये चार्ज इंड्यूस करेगा बाय यूजिंग इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन। तो ये तो क्लाउड है, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, इसके नियर में अगर उसको कोई भी कंडक्टिंग मीडियम दिख रहा है, सपोज अर्थ, अर्थ उसको दिखाई दिया, ये क्या करेगा, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस कर देगा, राइट। और जैसे ही इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस हुआ है, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाएगा, राइट।
क्योंकि पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज हैं तो यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो गया। और जब इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा, अगर इस इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू है वो अगर जो इस वैल्यू से ज़्यादा हो जाए इन रेनी सीजन या फिर नॉर्मल अगर जो कंडीशन है, तो नॉर्मल कंडीशन में जनरली नहीं होता है, क्योंकि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वैल्यू 30 किलोवोल्ट पर सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं हो पाती है नॉर्मल वेदर कंडीशन में, राइट। 30 किलोवोल्ट पर सेंटीमीटर से कम ही रह पाती है। लेकिन अगर जो रेनी सीजन हो, वैसे केस में क्या है कि अगर जो 15 किलोवोल्ट पर सेंटीमीटर भी, इतना भी अगर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर जनरेट हो गया तो यहाँ पर आपको लाइटनिंग स्ट्रोक्स दिखाई देंगे, राइट। लाइटनिंग स्ट्रोक्स दिखाई देंगे in the form of streams, आपको ऐसे नजर आएगा, इस तरीके से आपको लाइटनिंग स्ट्रोक्स नजर आते हैं। और इसमें ह्यूज स्पार्क होता है, ये ह्यूज स्पार्क होता है क्योंकि एयर के थ्रू अब करंट फ्लो कर रहा है, और ये जो करंट है इसकी वैल्यू होती है नियर अबाउट 100 किलो एम्पियर। इतना ह्यूज करंट होता है 100 kilo ampere, you can imagine 100 kilo ampere. इसके इर्द गिर्द अगर कोई इंसान आए उसको वो जला के राख कर सकता है, 100 किलो एम्पियर का करंट, राइट। अगर जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लाइटनिंग स्ट्रोक्स नहीं है तो भी इसमें 20 किलो एम्पियर और 30 किलो एम्पियर इतना तो करंट फ्लो करेगा ही करेगा, मिनिमम इतना करंट इसमें फ्लो करेगा, ओके। और ये करंट भी किसी भी चीज को डिस्ट्रॉय करने के लिए सफिशिएंट होता है, राइट। ये तो रही बात कि क्लाउड से जो लाइटनिंग स्ट्रोक्स होता है वो कैसे होता है। अगर आप ऐसा सपोज करो कि यहाँ पर क्लाउड है और ये रहा अर्थ, क्लाउड और अर्थ के बीच में यहाँ पर है हमारे ट्रांसमिशन लाइंस, यहाँ पर आपने टावर लगा रखे हैं लाइक दिस, और ये हैं आपके ट्रांसमिशन लाइंस। फिर क्या होगा, फिर ये जो क्लाउड है अगर ट्रांसमिशन लाइन के जस्ट ऊपर में फॉर्म हुआ है तो यहाँ पर अगर electrical डिस्चार्ज होगा तो ये ग्राउंड के साथ नहीं करेगा, ये अर्थ के साथ नहीं करेगा, क्योंकि इसको नियर में, इसके सबसे नज़दीक में एक ट्रांसमिशन लाइन मिल चुका है, एक कंडक्टिंग मीडियम मिल चुका है। ये क्या करेगा, इसमें नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हुआ है तो ये पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस कहाँ करेगा, ग्राउंड पे नहीं करेगा, ये इस ट्रांसमिशन लाइन पे पॉजिटिव चार्ज को इंड्यूस कर देगा।
राइट। अब जो हमारे ट्रांसमिशन लाइन है, सपोज ये आर फेज का वायर हो या फिर वाई फेज हो, बी फेज हो, कोई भी फेज का वायर हो, इसके ऊपर एक्स्ट्रा एक पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस हो गया है, इस क्लाउड ने इंड्यूस किया है इस चार्ज को, राइट। अब इसके यदि मैं वोल्टेज की बात करूं तो ये कितना हाई वोल्टेज होता है, नियर अबाउट 15 किलो वोल्ट। इतने हाई वोल्टेज का ये सर्ज प्रोड्यूस करता है इस ट्रांसमिशन लाइन पर। और इतना जो एक्स्ट्रा, ये तो एक्स्ट्रा वोल्टेज है ना, जो हमारे ट्रांसमिशन लाइन है उसमें ऑलरेडी वोल्टेजेस हैं, वोल्टेज वेव उसमें ट्रैवल कर रहे हैं, आर फेज हो, वाई फेज हो, बी फेज हो, उसमें ऑलरेडी वोल्टेज वेव ट्रैवल कर रहा है। अगर ये 66 किलो वोल्ट का ट्रांसमिशन लाइन हो तो 66 किलो वोल्ट आरएमएस, यानी कि जो पीक वैल्यू होगा 66 इंटू रूट टू, इतने किलो वोल्ट का एक वेव इसमें ट्रैवल कर रहा है, लाइक दिस, ऐसे, जिसकी मैक्सिमम वैल्यू है 66 रूट टू किलो वोल्ट। इतना वोल्टेज इसमें ट्रैवल कर रहा है ऑलरेडी। अब इसके ऊपर से 15 किलो वोल्ट एक्स्ट्रा इसमें वोल्टेज आ गया है और वो भी सडन आया है। इसकी वजह से क्या होगा कि जो ट्रांसमिशन लाइन के साथ, इस ट्रांसमिशन लाइन के साथ अगर कोई यहाँ पर ट्रांसफार्मर कनेक्टेड है या फिर इसके साथ अगर कोई सर्किट ब्रेकर कनेक्टेड है, ये सारे के सारे इक्विपमेंट हमारे डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, क्योंकि because of this huge voltage, huge surge, right. तो इन्हीं सारी चीज़ों को प्रोटेक्ट करने के लिए, एक तो ट्रांसमिशन लाइन को प्रोटेक्ट करने के लिए और उसके साथ जितने भी इक्विपमेंट्स हैं उन सबको प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, इस ट्रांसमिशन लाइन के ऊपर एक एक्स्ट्रा वायर डाल देते हैं। क्योंकि हमने देखा है कि अगर वो ट्रांसमिशन लाइन वहां पर मौजूद नहीं होता तो लाइटनिंग कहां पर होता है, तो लाइटनिंग होता अर्थ में, अर्थ के साथ कनेक्ट होता है। लेकिन अर्थ के साथ इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि अर्थ के ऊपर एक उसको, उस वो जो क्लाउड है उसको अर्थ के ऊपर एक कंडक्टिव मीडियम दिखाई दे दिया, तो वो वहीं पर अपना लाइटनिंग लाइटनिंग स्ट्रोक्स उसने वहीं पर स्टार्ट कर दिया, राइट। लेकिन यदि उस ट्रांसमिशन लाइन के ऊपर भी मैं एक एक्स्ट्रा लाइन डाल दूं तो क्लाउड क्या करेगा, वो फिर इस ट्रांसमिशन लाइन को छोड़ देगा। जो ट्रांसमिशन लाइन है उसके ऊपर वो कोई भी वोल्टेज इंड्यूस नहीं करेगा, कोई भी चार्ज उसके ऊपर नहीं डालेगा। वो क्या करेगा, जो भी उसको अपने नज़दीक वायर नजर आएगा, कंडक्टिंग मीडियम नजर आएगा, वो उसके ऊपर क्या करेगा, लाइटनिंग डिस्चार्ज उसके ऊपर करेगा। ओके, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन की वजह से जो चार्ज इंड्यूस करेगा वो उसके ऊपर करेगा। इसलिए हम Use करते हैं ground wire. और ground wire को हम कहाँ Use करते हैं, बिल्कुल एकदम टॉप पर Use करते हैं, क्लाउड के नज़दीक में वही वायर होना चाहिए, सो that कि अगर जो क्लाउड का मन करे कि आज हम electrical डिस्चार्ज करते हैं और लाइटनिंग का आज माहौल बन रहा है, फिर वो क्या करेगा, वो अपने नज़दीक में कोई कंडक्टिंग मीडियम ढूंढेगा और उसको हम क्या करते हैं, एक कंडक्टिंग मीडियम हम उसको प्रोवाइड कर देते हैं। This is the ground wire, ये फिर वो क्या करेगा, अगर यहाँ पर क्लाउड बना हुआ है, दिस इज क्लाउड, तो वो क्या करेगा, वो इसी वायर पर जो भी करना होगा इस वायर पे ही करेगा। वो जो भी चार्ज इंड्यूस करना होगा इसी वायर पे करेगा, जो भी वोल्टेज आएगा इस वायर पे ही वोल्टेज सर्ज आएगा, राइट। लेकिन जो हमारे ट्रांसमिशन लाइंस हैं, ये तीनों phase, R phase, Y phase, B phase, ये तीनों फेज हमारे सेफ हो जाएँगे। इसके ऊपर कोई भी चार्ज इंड्यूस नहीं होगा, इसके ऊपर कोई भी सर्ज वोल्टेज नहीं आएगा, राइट। और इसके साथ आर वाई बी जो हमारे फेजेस हैं, इसके साथ जो भी हमारे ट्रांसफार्मर कनेक्टेड होंगे, सर्किट ब्रेकर कनेक्टेड होंगे, जो भी इक्विपमेंट हमारा कनेक्टेड होगा, सारा का सारा हमारा सेफ हो गया। ओके, ये तो है सिंगल सर्किट लाइन। अब आप देखो, this is double circuit line. यहाँ पर this is a tower, tower के एक साइड देखो यहाँ पर this is R phase, Y phase, B phase, R Y B यहाँ पर भी है और टावर के दूसरी साइड भी आपको नजर आएगा, तीन फेज दूसरी साइड भी है। तो ये होता है double circuit, double circuit structure होता है ये, राइट। इसमें भी देखो कि जो हमारे कंडक्टर्स हैं R phase, Y phase, B phase, देखो सबसे टॉप में अगर आर फेज हमारा है तो इसके भी ऊपर हमने एक क्या कर दिया है, एक वायर डाल दिया, ये वायर जो कि होता है ground wire. यानी कि अगर यहाँ पर कोई क्लाउड बनता है तो ये क्लाउड अपना electrical डिस्चार्ज किस पे करेगा, इस वायर पे करेगा। और इस वायर को हम कहीं भी कनेक्ट नहीं करते हैं, किसी भी इक्विपमेंट के साथ कनेक्ट नहीं करते। इस ground wire के साथ कोई भी ट्रांसफार्मर कनेक्टेड नहीं होता है, कोई भी जनरेटर कनेक्टेड नहीं होता है, कोई भी सर्किट ब्रेकर कनेक्टेड नहीं होता, किसी भी सबस्टेशन में नहीं जाता है। ओके, ground wire का कहीं भी कनेक्शन नहीं होता। इसको हम क्या करते हैं, इस ground wire को यहाँ पर एक वायर लेके हम इसको क्या करते हैं, इसको अर्थ के साथ यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं, सो that अगर इस पे लाइटनिंग स्ट्रोक्स आया है तो वो यहीं पर ग्राउंड हो जाए। जो इसमें ह्यूज करंट फ्लो करेगा वो सारा का सारा अर्थ में इजीली पास हो सके। इसलिए हम क्या करते हैं, जो हमारे टावर्स होते हैं वहीं पर हर एक टावर पर हम क्या करते हैं, ground wire को अर्थ के साथ कनेक्ट कर देते हैं, सो लाइटनिंग स्ट्रोक्स हमारा वहीं के वहीं डिस्चार्ज हो जाए। ओके, देखो ग्राउंड वायर्स और अर्थ वायर्स और bare conductors supported at the top of the transmission tower. They serve to shield the line and intercept lightning strokes before it hits the current carrying conductor below.
करंट कैरिंग को हिट ना करे, इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे ऊपर में ground wire को प्लेस कर देते हैं। नॉर्मली इसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं करता है, क्योंकि हमने इसको किसी भी ट्रांसफार्मर से, किसी भी जनरेटर से जनरेटर से कनेक्ट करके नहीं रखा है, इसलिए इसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। हाँ, इसमें करंट कब फ्लो करेगा, जब लाइटनिंग स्ट्रोक्स आएगा तब इसमें करंट फ्लो करेगा। Okay, the ground wire is made up of galvanized steel. Galvanized steel का बना हुआ होता है जिसका मैकेनिकल स्ट्रेंथ होता है हाई, इसलिए हम इसको गैल्वेनाइज्ड स्टील से इसको फॉर्म कर सकते हैं, फॉर्म करते हैं। ओके, और इसको हम ग्राउंड करते हैं हर एक टावर पे, इसको हम अर्थ के साथ कनेक्ट कर देते हैं। ओके, जनरली क्या करते हैं ना, सिंगल ground wire Use करते हैं, but nowadays double ground wire हम Use करते हैं for better protection. Better protection के लिए हम डबल ground wire Use करना प्रेफर करते हैं। ओके, अब जो हमारा ground wire होगा इसके कुछ पोजीशंस होंगे, राइट। तो इसका पोजीशन हम कैसे डिसाइड करते हैं, ground wire का जो पोजीशन है यहाँ पर हम ground wire को प्लेस करेंगे, इसका पोजीशन वहाँ पर होना चाहिए सो that ये बेटर प्रोटेक्शन हमें प्रोवाइड कर सके, राइट। उसके लिए हमें प्रोटेक्शन एंगल का ध्यान रखना पड़ता है कि जो हमारा प्रोटेक्शन एंगल होगा ये 20 डिग्री से लेकर 30 डिग्री के बीच में ही होना चाहिए, 30 डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 20 डिग्री से कम भी नहीं होना चाहिए protection angle, right. So 20 to 30 degree के बीच में हम इसका प्रोटेक्शन एंगल रखते हैं सो that better protect कर सके ये हमारे ट्रांसमिशन लाइंस को। ओके, और इसकी वजह से क्या होता है ना, जो इंसुलेशन फेलियर होगा इसके चांसेस रिड्यूस हो जाते हैं। अगर यहाँ पर एक ट्रांसमिशन लाइन हो, suppose this is a transmission line और इसके साथ कोई इंसुलेटर, इंसुलेटर लगा हुआ है, suppose this is a tower, यहाँ पर ये टावर है और इस टावर के साथ क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पर इंसुलेटर होगा, राइट। इस तरीके से इंसुलेटर कनेक्ट होगा। अब इंसुलेटर के साथ हमारा होगा आर फेज का वायर या फिर वाई फेज का वायर, राइट। तो ये जो अगर जो हमारा एक फेज वायर यहाँ पर आया है, this is transmission line, ये यहाँ पर कनेक्ट किया गया है, इसमें अगर जो लाइटनिंग स्ट्रोक्स की वजह से हाई वोल्टेज आएगा तो वो क्या करेगा, ये सारा का सारा जो इंसुलेटर है ये ब्रेकडाउन हो जाएगा, इंसुलेटर का ब्रेकडाउन हो जाएगा, इंसुलेटर फेल हो जाएगा। तो जो इंसुलेशन फेलियर का जो केस आता है इससे भी प्रोटेक्ट करता है हमारा ground wire. Okay, it's all about the ground wire. I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। Thank you so much and bye bye.